नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो न्यूज़ीलैंड अपने देश के अंदर तंबाकू का एंड गेम करने जा रहा है। एक मूवी आई थी अवेंजर एंड गेम, मुझे लगता है कि वहां से इन्होंने इस नाम को पिक किया है। तंबाकू का अब एंड गेम होने जा रहा है न्यूज़ीलैंड के अंदर। एक बिल इनके द्वारा पेश किया गया अपनी पार्लियामेंट में, अगर वो पास हो जाता है तो यहां पर आप समझिए तंबाकू फ्री हो जाएगा न्यूज़ीलैंड। और भारत देश के अंदर तंबाकू को रोकने के लिए, तंबाकू से जो बीमारी जो होती हैं, जो डेथ हो रही हैं, उनको कम करने के लिए भारत सरकार के द्वारा क्या-क्या काम किए जा रहे हैं उसको भी हम जानेंगे। और पूरे विश्व वैश्विक तौर पर तंबाकू का कितना ज़्यादा गलत प्रभाव पड़ रहा है या फिर इससे कितने लोगों की जान जा रही है, कितनी बीमारियां इससे हो रही है, कितने इकोनॉमिक बर्डन इससे बढ़ रहा है तंबाकू से, तो ये भी हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, न्यूज़ीलैंड का सपना है कि वो 2025 तक अपने देश को धूम्रपान यानी कि स्मोक फ्री बना ले। 2025 तक इन्होंने एक योजना बना रखी है और उसी योजना को पूरा करने के लिए न्यूज़ीलैंड की जो पार्लियामेंट है वहां पर एक बिल लाया गया। उस बिल का नाम है smoke free environment and regulated product smoked tobacco amendment bill. ये बिल लाया गया। अगर ये बिल पास हो जाता है तो ये स्ट्रेटेजीज के अकॉर्डिंग काम करेंगे। तीन स्ट्रेटेजीज इसको बनाई गई हैं मतलब कि न्यूज़ीलैंड में, जिसके चलते ये तंबाकू को खत्म कर देंगे अपने देश में 2025 तक, अगर ये बिल पास हो जाता है तो। अब न्यूज़ीलैंड का पीछा करते करते या फिर कहें कि न्यूज़ीलैंड ने जो नक्शे कदम यहाँ पर उसका पीछा करते करते मलेशिया भी इसके पीछे एक तरीके से कॉपी कह लो या एक अच्छा ही काम है, कोई इसमें मैं कॉपी नहीं कहूंगा कि न्यूज़ीलैंड ने बहुत अच्छा काम किया कि अपने देश के अंदर वो तंबाकू खत्म करने जा रहा है। और उसी तरीके से मलेशिया भी जो न्यूज़ीलैंड ने काम किया वो भी अपने देश में लागू कराएगा। उसने कहा है कि जो 2007 में जो बच्चे पैदा हुए और 2007 के बाद जो बच्चे पैदा हुए हैं उनको धूम्रपान और ई-सिगरेट सहित जो सभी तंबाकू प्रोडक्ट हैं उनके बिक्री पर प्रतिबंध लगाने का विचार कर रहा है। यानी कि जो 2007 में बच्चे हुए हैं, जो एक नेक्स्ट जनरेशन आ रही है, उनके लिए तंबाकू वहां पर उनको नहीं मिल पाएगा। ये मलेशिया वर्क कर रहा है, सेम टू सेम जो न्यूज़ीलैंड ने किया है। अभी न्यूज़ीलैंड वाला जो वर्क है हम उसकी बात कर लेते हैं जो इन्होंने बिल पेश लिया है। देखिए, टोबैको एंड गेम एक तरीके से नीतिगत दृष्टिकोण को संदर्भित करते हैं, जो तंबाकू मुक्त भविष्य के उद्देश्य से तंबाकू से होने वाली जो बीमारियां उसको समाप्त करने पर यह केंद्रित है। अब विधेयक में धूम्रपान को महत्वपूर्ण रूप से कम करने और इसे समाप्त करने के लिए तीन स्ट्रेटेजीज जो है यहाँ पर मांग की गई हैं। अभी बात करेंगे वो तीन स्ट्रेटेजीज कौन सी हैं। यदि यह विधेयक लागू हो जाता है तो यह दुनिया का पहला ऐसा कानून होगा जो अगली पीढ़ी को कानूनी रूप से सिगरेट खरीदने से रोकेगा। अब तीन स्ट्रेटेजीज कौन सी हैं उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, तंबाकू के अंदर ड्रास्टिकली रिड्यूस किया जाएगा यहाँ पर निकोटीन, निकोटीन को कम करने को एक तरीके से समझो, ये निकोटीन एक ऐसी एक एडिक्टिव चीज है, यानी कि किसी को एडिक्शन लगानी हो किसी चीज की तो ये निकोटीन वहां पर बहुत हेल्प करता है। सिगरेट के अंदर यही होता है, तो इसको बहुत कम किया जाएगा निकोटीन को। अगर ये निकोटीन अगर कम कर दिया जाएगा तो इससे नशे की लत नहीं पड़ेगी, बहुत ज्यादा कम कर दिया जाएगा। और इसके कम करने को इसको कहा गया है डी निकोटीनाइजेशन। डी निकोटीनाइजेशन इसको नाम दिया गया है, जिसमें क्या होता है, निकोटीन को सिगरेट में बहुत कम मात्रा में कर दिया जाता है। ये तो होगी पहली स्ट्रेटेजी। सेकंड स्ट्रेटेजी जो है, तंबाकू जो बेचने वाली जो दुकानें हैं उनको 90 से पिचानवे परसेंट, नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट उनकी कमी कर दी जाएगी। अगर 100 दुकानें होंगी, उन 100 दुकानों में से सिर्फ 5 या फिर 10 दुकानें ही ओपन रहेंगी, बाकी की 90 या 95 दुकानें बंद कर दी जाएंगी। इसके अलावा 1 जनवरी 2009 या उसके बाद पैदा हुए लोगों को तंबाकू बेचना अवैध रूप माना जाएगा, यानी इलीगल माना जाएगा यहाँ पर। और मलेशिया क्या कर रहा है, इस 2009 की जगह वो 2007, यानी कि वो एक और एडवांस कदम चल रहे हैं, कहते हैं हम 2009 नहीं लेंगे, हम 2007 वालों को ले लेंगे। तो यहाँ पर उनको कहा गया है कि अगर इस एज में, मतलब कि 2009 में अगर बच्चा पैदा हुआ है या 2009 के बाद अगर बच्चा कोई पैदा हुआ है, तो वहां पर उसको कोई तंबाकू बेचेगा तो वो एक इलीगल रूप से माना जाएगा। तो ये तीन रणनीतियां हैं, तीन स्ट्रेटेजी जो है इस बिल में बात की गई है जिससे तंबाकू फ्री बनाया जाएगा न्यूज़ीलैंड को। अब तंबाकू सेवन से वर्तमान में स्थिति की बात कर लेते हैं पूरे ग्लोबल, मतलब कि वैश्विक तौर पर। देखिए, तंबाकू महामारी दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरों में से एक है, जिसके कारण हर साल 80 लाख लोगों की जान जा रही है। ये किसने कहा है? यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिकॉर्ड, अ, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये सब बातें बोली गई हैं। और यहाँ पर बोला गया है जो इनडायरेक्टली तौर पर जो सिगरेट के धुएं से, मतलब कि एक सेकंड हैंड जो जिसको बोला जाता है, सेकंड हैंड स्मोक जिसको कहा जाता है, यानी कि आप सिगरेट नहीं पी रहे, आप बीड़ी नहीं पी रहे, तो लेकिन आपके साथ वाला जो है वो सिगरेट पी रहा है, उससे स्मोक आ रहा है, वो आप, आप उसके पास बैठे तो आपके ऊपर जो प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण क्या है, पूरी दुनिया के अंदर 1.2 मिलियन यानी कि 12 लाख लोगों की मौत हो रही है हर साल। ये 12 लाख जो है वो इसके अंदर शामिल है, ध्यान रखिए 12 लाख लोगों की मौत हो रही है, कुल मिलाकर 80 लाख लोगों की हर साल मौत हो रही है तंबाकू तंबाकू के कारण, जिसके अंदर मैंने कहा ना जो सेवन नहीं कर रहा है लेकिन वो धुएं के ऐसे व्यक्ति के साथ बैठा है जो सेवन तो करता है ना, धूम्रपान तो करता है, जिससे उसके ऊपर धुआं आ रहा है। दुनिया भर में हर 4 में से एक व्यक्ति जो है वो तंबाकू का सेवन करता है। तंबाकू के सारे के सारे रूप हानिकारक, ऐसा नहीं है कि तंबाकू ये कम, ये वाली चीज लेंगे जिसमें तंबाकू की बहुत कम मात्रा है जिससे आपको मतलब कि खतरा नहीं हुआ, ऐसा कुछ नहीं बोला गया। डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि तंबाकू जिसके अंदर है उससे डेफिनेटली आप जो है प्रभावित होंगे, कोई भी सुरक्षित स्तर है ही नहीं तंबाकू का। अब सिगरेट धूम्रपान दुनिया का, दुनिया भर में तंबाकू का उपयोग करने की सबसे आम चीज है, यानी तंबाकू लिया कैसे जाता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। हमारे देश में तो बीड़ी और सिगरेट ये बहुत ज्यादा चलती है।
इसके अलावा और भी चीजें हैं जैसे वाटर पाइप तंबाकू हो गया, और भी अन्य चीजें हो जाती हैं जैसे सिगार हो गया, सिगारिलोस हो गया, रोल योर ओन या अजीब से नाम हो गया तंबाकू, पाइप तंबाकू हो गया, बीड़ी हो गया, क्रेटेक्स शामिल, ये सब चीजें आ जाती हैं। अब तंबाकू का उपयोग कई दीर्घकालिक बीमारियों को एक तरीके से जन्म देता है, जैसे कि कैंसर हो गया, फेफड़े की बीमारी होगी, कार्डियोलॉजी मतलब कि यहाँ पर कार्डियोवास्कुलर डिजीज होगी यानी हृदय रोग संबंधी हो गए, स्ट्रोक इसके अंदर शामिल हो जाते हैं धूम्रपान के कारण। भारत में स्थिति कैसे है? देखिए, भारत के अंदर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 2019-21 के आंकड़े प्रस्तुत किए गए। उसमें यह बात बोली गई कि भारत में 15 साल या 15 साल से जो अधिक उम्र के जो लोग हैं उसमें पुरुष जो हैं वो 38% और जो महिलाएं हैं जो 9% ये तंबाकू का सेवन करती हैं। अब यहाँ पर कैटेगराइज भी किया गया है, ये जो कास्ट वाइज जैसे कि एस टी एस सी, यहाँ पर इनको बोला गया है कि जो एस टी कैटेगरी है वहां पर जो महिलाएं हैं 19% और जो पुरुष हैं वहां पर 51%। बाकी अन्य जो जातियां हो जाती हैं जैसे एससी कैटेगरी होगी, ओबीसी जनरल कैटेगरी होगी, इन कैटेगरीज के मुकाबले एसटी कैटेगरीज में तंबाकू का सेवन और ज्यादा किया जाता है, यानी अधिक संभावना होती है कि एसटी कैटेगरी के जो लोग हैं वो तंबाकू का सेवन ज्यादा करते हैं। ये रिपोर्ट बोली गई है। पुरुषों के साथ साथ महिलाओं में शहरों, शहरी क्षेत्र की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में, ध्यान रखना, हम कहते हैं कि शहरों के अंदर ज्यादा धूम्रपान होता है, ऐसा नहीं है। ग्रामीण क्षेत्रों में जहां पर पुरुष जो है 43% और महिलाएं जो है वो 11% जो वो तंबाकू का सेवन कर रही हैं। महिलाएं जो है वो ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र से जो आती हैं यहाँ पर, या पुरुष जो है वो ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो वो तंबाकू का सेवन ज्यादा करते हैं एज कंपेयर टू जो शहरों में रह रहे होते हैं। लगभग 5 में से 3 पुरुष और 15% महिलाएं बिना स्कूली शिक्षा और 5 साल से कम स्कूली शिक्षा के लिए उन्होंने तंबाकू का सेवन उपयोग कर दिया था, यानी उन्होंने कम से कम सिर्फ 5 साल ही वो स्कूल गए थे या फिर उन्होंने शिक्षा ली नहीं। वो जो है यहाँ पर उनके सामने जो आंकड़े दिए गए हैं कि हर 5 में से 3 पुरुष हैं और 15% महिलाएं वहां पर आती हैं। ये तो सरकार के सामने आंकड़े आते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी चीजें हो सकती है जो सरकार के सामने नहीं आई हो। अब तंबाकू की खपत करने के लिए इससे क्या क्या, मतलब कि तंबाकू का खपत से क्या क्या प्रभाव पड़ता है समाज के ऊपर। देखिए, तंबाकू के उपयोग के कारण लोगों के जो खर्च होता है, घर का जो खर्च होता है, जो भोजन होता है, जो उनकी नेसेसरी जो रहने का जो खर्च होता है, जो बुनियादी जो खर्च होता है, उन पर वो खर्च नहीं कर पाते हैं, बल्कि तंबाकू पर खर्च करते समय जिससे उनके गरीबी के अंदर ही बढ़ावा हो रहा है। और तंबाकू के कारण देखिए इससे क्या हो रहा है, एक व्यक्ति तंबाकू खरीदा, सिगरेट बीड़ी कुछ भी वो खरीदता है, जिसके आज की डेट में आप देखें तो बहुत ज्यादा उसके एक सिंपल की मैं बात करूं, एक पैकेट सिगरेट होते हैं तो उसका भी काफी ज्यादा रेट हो गया है, या फिर अलग जो प्रोडक्ट है तंबाकू के वो महंगे कर दिए गए हैं। अब वो एक व्यक्ति ने तंबाकू का प्रोडक्ट भी खरीदा, उस तंबाकू के प्रोडक्ट खरीदने के कारण उसने वहां पैसे भी दिए। अब उस तंबाकू को खाने के बाद वो बीमार भी हुआ और बीमार होने के बाद अपनी ट्रीटमेंट के लिए उसे और पैसा देना पड़ा, जिससे देखिए कितना ज्यादा मानव पूंजी को हानि हो रही है, उसकी जान भी जा रही है, वो बीमार भी हो रहा है, उसके पैसे भी खर्च हो रहे हैं। तो यहाँ पर इससे बहुत ज्यादा इफेक्ट भी पड़ रहा है। और भारत में बात करें, देखिए भारत में मृत्यु और बीमारी के प्रमुख कारणों में से एक है तंबाकू का सेवन। हर साल लगभग 1.35 मिलियन यानी कि 13,50,000 लोगों की डेथ हो रही है हर साल सिर्फ और सिर्फ तंबाकू के कारण।
भारत पूरी दुनिया के अंदर दूसरा सबसे बड़ा लार्जेस्ट कंज्यूमर एंड प्रोड्यूसर, मतलब कि हम उत्पादक भी हैं और उपभोक्ता भी हैं, सेकंड नंबर पे आते हैं। और देश में विभिन्न प्रकार से तंबाकू उत्पाद बहुत कम कीमतों पे, हम मानते हैं भारत के अंदर कुछ चीज़ों को महंगा किया गया, लेकिन एज कंपेयर टू दूसरी कंट्रीज के मैं बात करूं तो उससे तो बहुत कम सस्ते चीज़ों पे हमें तंबाकू मिल जाता है। और तंबाकू के उपयोग के लिए जो जिम्मेदार, अब देखिए तंबाकू के कारण जितना आर्थिक लागत आ रही है, यानी कि तंबाकू से जितना इकोनॉमिक कॉस्ट हो रहा है, तंबाकू की सारी चीज़ों को ला लेते हैं। 2017-18 में भारत में सभी बीमारियों से 35 वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्तियों के लिए एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए थी। ध्यान रखना इस चीज को। यहां पर क्या बोला गया है कि एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपया खर्च, या फिर कहें कि इससे हमारे सामने इकोनॉमिक कॉस्ट आई है सिर्फ और सिर्फ तंबाकू के कारण। इसका उपयोग करने से, इसके उपयोग करने से, इसके ऊपर बीमारी के ऊपर खर्चा करने से, ट्रीटमेंट करने से, इन सब चीजों के ऊपर, और इसमें तंबाकू के सारे प्रोडक्ट आ जाते हैं यहाँ पर। तो देखिए कितना ज्यादा एक इकोनॉमिक कॉस्ट देना पड़ रहा है सिर्फ और सिर्फ तंबाकू के कारण। इसके अलावा जो हमारे देश में या फिर कहें कि पूरी दुनिया के अंदर तंबाकू से निपटने के लिए क्या-क्या चीजें की गई हैं, वैश्विक पहल की अगर हम बात करें तो देखिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक W H O framework convention on tobacco control, W H O F C T C, ये चलाया गया था। इसमें कहा गया था कि तंबाकू महामारी वैश्विक रोकथाम के लिए इसको यहाँ पर एविडेंस बेस्ड, एविडेंस बेस्ड एक संधि की गई थी सभी देशों के साथ, और यहाँ पर एक तरीके से राइट रखा गया था सभी लोगों के लिए कि हाईएस्ट स्टैंडर्ड हो हेल्थ का, यानी कि लोगों की हेल्थ जो है वो सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी जानी चाहिए। इंडिया ने इसे अडॉप्ट किया था और वर्ल्ड नो टोबैको डे बनाया जाता है, इसको भी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस के रूप में भी बनाया जाता है, लोगों को जागरूक करने के लिए यहाँ पर अभियान चलाए जाते हैं। भारत के द्वारा क्या क्या पहलें शुरू की गई हैं, देखिए भारत के अंदर cigarette and other tobacco product act COTPA जिसको कहा जाता है सी ओ टी पी ए 2003, ये है हमारे देश में। देखिए इस एक्ट ने क्या किया, 1975 के अंदर सिगरेट अधिनियम, जहां पर largely limited to statutory warning, cigarette smoking is injurious to health, ये एक आपने देखा होगा, एक जो भी आप सिगरेट की डब्बी लेते हैं, पैकेट लेते हैं, तो उसके ऊपर आपको ऐसी कुछ वार्निंग लिखी हुई मिलती है। 1975 में वो एक लिमिटेड हुआ करती थी, लेकिन 2003 के इस अमेंडमेंट के बाद या फिर कहें इस अधिनियम के बाद, इस एक्ट के बाद क्या किया गया, सिगार, बीड़ी, चैरेट, फिल्टर सहित बेलनाकार सिगार, पाइप तंबाकू, हुक्का, चबाने वाले तंबाकू, पान मसाला, गुटखा, ये सारे शामिल हैं, जहां पर इस एक्ट में यह शामिल नहीं थे, लेकिन 2003 के एक्ट में ये सब चीजों को शामिल कर लिया गया था। अभी आपने देखा होगा कुछ टाइम पहले ट्रोल किया जा रहा था अक्षय कुमार, उनका ये एक अजय देवगन और शाहरुख खान के साथ वो एक एड में आए थे जहां पर वो विमल को, विमल पान मसाला को प्रमोट करे थे। उसको सरोगेसी प्रमोशन बोलते हैं। सरोगेसी प्रमोशन का मतलब होता है वो एक तरीके से पान मसाला को प्रमोट कर रहे थे, लेकिन जो विमल है वो पान मसाला नहीं बनाता। आपको पता हो वो पान मसाला सिर्फ और सिर्फ दिखाने के लिए बनाता है। एक्चुअल में विमल का काम तो गुटखा बनाने का है ना, ये तो दूसरा तंबाकू बनाने का इसका काम है। तो यहाँ पर अक्षय कुमार को इतना ज्यादा ट्रोल किया गया था, उन्होंने माफी मांगी थी और कहा था कि मैं आने वाले टाइम में ऐसा काम नहीं करूंगा। तो जितने भी हमारे देश के अंदर जो अभिनेता हैं जो इस तरीके का प्रमोशन कर रहे हैं, इस गुटखे का प्रमोशन कर रहे हैं, तो इस चीज को भी आपको सतर्क रहने की बहुत ज्यादा जरूरत है। ये सिर्फ पैसे के लिए काम करते हैं, लेकिन एक्चुअल में आपकी जान ही इससे जा रही है, आपको इससे कोई फायदा नहीं हो रहा है। और तंबाकू चबाने से कोई आप हीरो नहीं बन जाते हो, तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। ये सेलिब्रिटी हैं, ये किसी का भला नहीं करते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपका नुकसान करने के लिए ही आए हुए हैं। तो आपकी इनकी इंटेंशन जाननी चाहिए। वो पान मसाला नहीं होता, उसे सरोगेसी प्रमोशन बोला जाता है। एक्चुअल में वो विमल के तौर पर, पान मसाले के तौर पर वहां पर गुटखे को, तंबाकू को प्रमोट कर रहे होते हैं। अब यहाँ पर हमारे देश के अंदर एक प्रोमोलोगे यहाँ पर ई सिगरेट निषेध अध्यादेश 2019 यानी promulgation of prohibition of electronic cigarette ordinance 2019 लाया गया था, जिसमें बोला गया था जो ई सिगरेट जो है उसके production, manufacture, import, export, transport, sale, distribution, storage and advertisement, इन सब चीजों के ऊपर प्रोहिबिट किया गया था, उनके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया था 2019 के इस ऑर्डिनेंस के द्वारा। अब हमारे देश के अंदर एक national tobacco quit line services भी चलती है। देखिए, national tobacco quit line service एक बड़ी संख्या में तंबाकू उपयोगकर्ता तक पहुंच बनाने में बहुत ज्यादा सक्षम हुए हैं, जिसका एकमात्र उद्देश्य है जो टेलीफोन आधारित जानकारी, सलाह, समर्थन और तंबाकू छोड़ने के जो इच्छुक लोग हैं उनको सेवाएं प्रदान करता है, उनको गाइडेंस प्रोवाइड करता है कि आप कैसे तंबाकू छोड़ सकते हैं। अब यहाँ भी सारे बोलते हैं इससे क्या हेल्प मिलती है। अब आप तंबाकू छोड़ना चाहते हैं, आपको नहीं पता कि आप तंबाकू छोड़ने के लिए क्या क्या उपाय करें, तो आपकी ये हेल्प करेगा यहाँ पर कि आप तंबाकू छोड़ने के लिए क्या क्या चीजें करें। इसके अलावा हमारे देश के अंदर एक एम सेशन एक कार्यक्रम चलाया जाता है। यह कार्यक्रम तंबाकू छोड़ने के लिए एक मोबाइल टेक्नोलॉजी पर आधारित है, पहल है एक तरीके से। भारत ने वर्ष 2016 में सरकार के डिजिटल इंडिया पहल के हिस्से के रूप में पाठ्यक्रम यानी टेक्स्ट मैसेज का उपयोग कर इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी। बताया गया था लोगों को आपको तंबाकू छोड़ देनी चाहिए, इससे आपको कितना ज़्यादा हानि होती है, आपकी हेल्थ के ऊपर कितना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है और आपका इससे इकोनॉमिक बर्डन कितना होता जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे देश के द्वारा चलाई जाती हैं तंबाकू के ख़त्म करने के लिए। उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो सेशन है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो समझ समझ में आया तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.